देश में कोरोना की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है। बीते 24 घंटे में कोरोना के एक लाख उनसठ हजार से ज्यादा केस सामने आए हैं। देश में कोरोना से 327 मरीजों की मौत भी हुई है। कल कोरोना के एक लाख इकतालीस हजार से ज्यादा केस सामने आए थे। देश में कोरोना पॉजिटिविटी रेट 10 फीसदी से ज्यादा है। पिछले 24 घंटे में चालीस हजार से ज्यादा कोरोना मरीज हालाँकि ठीक भी हुए, जबकि अब तक एक सौ इक्यावन करोड़ अट्ठावन लाख कोरोना वैक्सीन लोगों को लग भी चुकी है। तो पिछले 24 घंटे में एक लाख उनसठ हजार कोरोना के नए मामले सामने आए हैं, जो ये संकेत साफ तौर से दे रहे हैं कि देश में तीसरी लहर ने दस्तक दे दी है। यानी अब वक्त आ गया है सावधान रहने का, सतर्क रहने का। मास्क जरूर पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूर करें, क्योंकि जिस तरह से कोरोना की रफ्तार पिछले 15 से 20 दिनों में बढ़ी है, दस हजार से यह आंकड़ा डेढ़ लाख तक पहुँच गया है। इससे वहीं इस वक्त की बड़ी खबर भी आपको बता दें। इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि कोरोना के हालात पर देश के प्रधानमंत्री मोदी बड़ी बैठक करेंगे। आज शाम साढ़े चार बजे यह बैठक होगी, क्योंकि जिस तरह से कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं उसको लेकर अब पीएम मोदी एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। आज शाम साढ़े चार बजे हाई लेवल मीटिंग होगी। कोरोना के हालात पर तमाम बड़े अधिकारियों के साथ पीएम मोदी चर्चा करेंगे, क्योंकि आपको बता दें कि बीते 24 घंटे में देश में एक लाख उनसठ हजार से ज्यादा मामले सामने आ गए हैं। कल यह आंकड़ा एक लाख इकतालीस हजार था, हालाँकि ठीक एक महीने पहले यह आंकड़ा महज दस हजार था। यानी पिछले 15 से 20 दिनों में दस हजार से यह आंकड़ा एक लाख उनसठ हजार तक पहुँच गया है। यही वजह है कि अब सरकार एक्शन मोड में आ गई है। खुद प्रधानमंत्री मोदी आज शाम साढ़े चार बजे बड़ी बैठक करेंगे, तमाम अधिकारियों के साथ बातचीत करेंगे, क्योंकि एक तरफ कोरोना के खिलाफ जंग है, दूसरी तरफ चुनावी जंग भी अब शुरू हो गई है, क्योंकि कल चुनाव आयोग की तरफ से पाँच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। कोरोना के खिलाफ जंग, चुनावी जंग, इन दोनों के बीच संतुलन कैसे बैठेगा, इसको लेकर भी हो सकता है इस बैठक में चर्चा हो। हालाँकि चुनाव आयोग की तरफ से तमाम गाइडलाइंस जो हैं वो जारी कर दी गई हैं। इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी जनक का। जनक, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है इस बैठक के बारे में?
देखिए रवि, आज शाम को साढ़े चार बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस मामले में कोविड और खासतौर से कोरोना के लगातार जो केसेस देश में बढ़ते जा रहे हैं और संक्रमण इस तरीके से फैलता जा रहा है, उसको लेकर आज एक रिव्यू मीटिंग करने वाले हैं। आपको याद हो कि तीस दिसंबर को भी जब ओमिक्रॉन का खतरा जिस तरीके से बढ़ रहा था उस समय भी रिव्यू मीटिंग की थी और सतर्क और सावधान रहने की बात भी कही थी। तो उसके बाद लगातार जो बच्चों की वैक्सीनेशन में भी किस तरीके से आगे स्थिति है उसकी जानकारी भी रिव्यू मीटिंग में ली जाएगी। साथ में जिला स्तर पर पिछली बार जिस तरीके से कहा था कि जिला स्तर पर इंफ्रास्ट्रक्चर इसको और मजबूत किया जाए, स्वास्थ्य इंफ्रास्ट्रक्चर, तो उसकी क्या स्थिति है, ऑक्सीजन प्लांट की किस तरीके की स्थिति है, तो ये सारी चीजें हैं जहां पर स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारी होंगे, कैबिनेट सेक्रेटरी होंगे, बाकी प्लानिंग कमेटी के हेल्थ के सदस्य होंगे, ये सारे अधिकारी होंगे।
जी।
उनसे इस पूरे मामले में कोरोना की फिलहाल की स्थिति राज्यों में किस तरीके की है उसकी एक पूरा खाका जिसको कहे उसकी जानकारी ली जाएगी। रवि।
शुक्रिया जनक तमाम जानकारी के लिए। वहीं आपको बता दें, मुंबई में कोरोना तेजी से बढ़ रहा है। मुंबई के दादर सब्जी मंडी में लोगों की भारी भीड़ नजर आई। पिछले 24 घंटे में मुंबई में कोरोना के 20,000 से ज्यादा मामले आए, लेकिन लोग कोरोना नियमों की अनदेखी कर रहे हैं। वहीं महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना केस पर काबू पाने के लिए नई गाइडलाइंस भी जारी कर दी हैं। आज रात 12 बजे से ये नियम लागू हो जाएंगे। रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू है और सुबह 5 बजे से रात 11 बजे तक धारा 144 लगा दी गई है। तो आपको बता दें कि किस तरह से देश भर में कोरोना के मामले जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं, उसको लेकर अब महाराष्ट्र सरकार ने भी नई गाइडलाइंस जो हैं वो जारी कर दी हैं। हालांकि लोग अभी भी लापरवाह, बेपरवाह जो हैं वो नजर आ रहे हैं। सब्जी मंडी की तस्वीरें हम आपको दिखा भी रहे हैं कि किस तरह से लोग ना वहां पर मास्क पहन रहे हैं, ना सोशल डिस्टेंसिंग का किसी तरह का ख्याल नहीं रखा है, जबकि देश में तीसरी लहर ने दस्तक दे दी है। 24 घंटे में एक लाख उनसठ हजार कोरोना के मामले सामने आए। मुंबई की बात करें तो बीते 24 घंटे में 20,000 से ज्यादा कोरोना के नए मामले यहां पर सामने आए हैं।
मुंबई में दिन प्रतिदिन कोरोना मरीजों की संख्या जो है बढ़ते जा रही है। कल भी मुंबई में बीस हजार से ज्यादा कोरोना मरीज पाए गए हैं। लगातार तीन दिनों से जो मुंबई है उसमें बीस हजार से ज्यादा कोरोना के आंकड़े जा रहे हैं। वहीं लगातार मुंबई में जो भीड़ है वो बढ़ते जा रही है, चाहे वो सार्वजनिक जगह हो, चाहे वो मुंबई के मार्केट हो, लगातार वहां पर लोगों की भारी भीड़ जो है उमड़ रही है। इस वक्त हम मुंबई के दादर सब्जी मंडी में मौजूद हैं और मैं आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाना चाहूँगी। आप देख सकते हैं ये दादर की सब्जी मंडी है और यहाँ पर लोगों की किस तरीके की भीड़ है। लगातार सरकार लोगों से कह रही है कि लोग जो है भीड़ भाड़ वाली जगहों पे ना जाएं, अगर ज़रूरत ना पड़ने पे अपने घर पे रहें, मास्क पहने, सैनिटाइज़र का यूज़ करें। उसके बावजूद आप देख सकते हैं कि इस दादर सब्जी मंडी में किस तरीके की भीड़ है। कई सारे लोगों के चेहरे पर आपको मास्क नज़र नहीं आएगा। मुंबई में भीड़ बढ़ते जा रही है, कोरोना का संकट लगातार मुंबई।